तो दोस्तों, भारत के डिफेंस रिसर्च एंड डिफेंस इक्विपमेंटों को लेके दो बहुत ही बड़ा खबर है, लेकिन दोस्तों, इनमें से एक खबर जहां पे आपको खुशी का महसूस करवाएगा तो वहीं पे दूसरा खबर आपको थोड़ा दुखी भी कर सकता है। बेसिकली दोस्तों, ये दोनों खबर ही भारत के द्वारा बनाए जाने वाले हथियारों से रिलेटेड है और दोस्तों, इनमें से जो खुशी का खबर है वो है कि भारत की तरफ से एक ऐसे पद्धति का इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे कि भारत के आने वाले समय के नेवी के हथियारों को और ताकतवर किया जा सकेगा। जबकि दुख का खबर यह है कि भारत अपने हथियारों के कीमत को कम नहीं कर पा रहा है, जिससे कि हथियारों के जो मैन्युफैक्चरर है उसे नुकसान झेलना पड़ रहा है। तो दोस्तों, खराब खबर के बारे में जानने से पहले थोड़ा चलिए जान लेते हैं अच्छे खबर के बारे में। बेसिकली दोस्तों, ये जो अच्छा खबर है ये इंडियन नेवी रिलेटेड है और बताया जा रहा है कि नेवी की तरफ से अपने नेक्स्ट जनरेशन के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों के प्रोजेक्टों में क्वांटम कम्युनिकेशन को इस्तेमाल करने के लिए इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक बेंगलुरु स्थित रामा रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से फिलहाल इंडियन नेवी के कॉम्बैट सिस्टमों के ऊपर इंजीनियरिंग का काम किया जा रहा है और इसी इंस्टीट्यूट की तरफ से एक सिक्योर कम्युनिकेशन चैनल को भी डेवलप किया जा रहा है जो क्वांटम टेक्नोलॉजी से लैस होगा और ये इंडियन नेवी के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। और दोस्तों, पिछले हफ्ते ही रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से एक बहुत ही ग्राउंड ब्रेकिंग डेमोन्स्ट्रेशन का अनाउंसमेंट किया गया और ये कहा गया कि इस डेमोन्स्ट्रेशन के अंतर्गत इंस्टीट्यूट के द्वारा एक स्टेशनरी सोर्स से लेके एक मूविंग रिसीवर तक क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन के साथ एक सिक्योर कम्युनिकेशन को स्थापित किया गया। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो इंडियन नेवी की तरफ से सबसे पहले ऐसे क्वांटम कम्युनिकेशन का इस्तेमाल अपने जहाज से लेके अपने जमीन में स्थित बेसिस तक किया जाएगा, जबकि बाद में इंडियन नेवी इस तरीके के सिक्योर कम्युनिकेशन का इस्तेमाल अपने सबमरीन जैसे कि न्यूक्लियर आर्म्ड सबमरीन और मिसाइल सबमरीनों में भी करना चाहता है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अमेरिका के रिसर्चरों की तरफ से ये जानकारी हासिल किया गया है कि क्वांटम कम्युनिकेशन का इस्तेमाल गहरे समुद्र में इवन उथल पुथल वाले समुद्र में भी सबमरीनों के द्वारा करना पॉसिबल है। और दोस्तों, इससे इंडिया के जो न्यूक्लियर ट्रायड है उसमें जहां पे बेनिफिट मिलेगा तो वहीं पे स्ट्रेटेजिक वैल्यू को भी बढ़ाया जा सकेगा। बेसिकली दोस्तों, क्वांटम कम्युनिकेशन का इस्तेमाल अगर सबमरीनों में करना पॉसिबल होता है तो ये एक तरीके से इंडिया के जो मिलिट्री प्लानर है उन्हें समुद्र के नीचे तैनात सबमरीनों के साथ डायरेक्ट एक्सेस देगा और किसी भी परमाणु युद्ध के सिचुएशन में जहां पे पहले काउंटर स्ट्राइक के लिए कुछ घंटे या कुछ दिनों के समय लग जाता था, वो अब क्वांटम कम्युनिकेशन के बदौलत कुछ मिनटों में ही पॉसिबल होगा। मतलब किसी भी तरीके के स्ट्राइक के संभावना में जमीन में स्थित कम्युनिकेशन सेंटर के द्वारा या फिर कहे तो मिलिट्री प्लानरों के द्वारा समुद्र के नीचे तैनात सबमरीनों तक अपनी जानकारी तुरंत पहुंचाया जा सकेगा और तुरंत स्ट्राइक का ऑर्डर दिया जा सकेगा। दोस्तों, बेसिकली अगर देखा जाए तो परमाणु शक्ति संपूर्ण सबमरीन या फिर कहे तो परमाणु हथियारों से लैस जो सबमरीन है वो जब पेट्रोल के ड्यूटी में नहीं होता है तब भी पानी के नीचे छुपा ही रहता है, ताकि अगर पहला परमाणु हमला होता है और जमीन में स्थित सभी परमाणु हथियारों को नष्ट कर दिया जाता है तब भी कम से कम चार से पांच परमाणु हथियार तो अवश्य बच जाए। भारत के बेड़े को अगर देखा जाए तो इंडियन नेवी के पास फिलहाल एक ही ऐसा सबमरीन है जो समुद्र के सतह के नीचे से परमाणु हथियारों को दाग सकता है, जिसे हम आईएनएस अरिहंत कहते हैं। जबकि दूसरा सबमरीन आईएनएस अरिघात फिलहाल सी ट्रायल में है और जल्द ही इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल हो जाएगा।
हालाँकि इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत और दो सबमरीनों को भी तैयार किया जा रहा है, जो जल्द ही तैयार होकर इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल हो जाएगा और पहले दो सबमरीनों के मुकाबले में ये बाकी के दो सबमरीन आकार में बड़ा और वज़न में भारी भी होगा और इसमें अधिक मात्रा में हथियारों को भी तैनात किया जा सकेगा। जबकि दोस्तों इसके अलावा भी करीब करीब तीन से पाँच और बड़े सबमरीनों के भी निर्माण का इरादा है और रिपोर्ट के मुताबिक कुछ स्टेज में तो इसके निर्माण का काम शुरू भी हो चुका है। दोस्तों इन बड़े सबमरीनों को एस फाइव क्लास के सबमरीनों का नाम दिया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक यह तेरह हज़ार टन के भारी भरकम सबमरीन होगा। मतलब फ़िलहाल के अरिहांत या अरिघात सबमरीनों के मुकाबले में करीबन दुगना वज़न का। हालाँकि देखा जाए तो फ़िलहाल के अरिहांत या अरिघात सबमरीन इतने कैपेबल है कि ये पानी के नीचे साठ से सत्तर दिन तक बिना किसी रुकावट के अपने आप को छुपा सकता है। हालाँकि दोस्तों ऐसे सबमरीन पानी के नीचे लंबे समय तक तो रह सकता है, लेकिन सबमरीनों को फ़ूड सप्लाई का आवश्यकता होता है क्योंकि सबमरीनों में काम करने वाले अधिकारी बिना खाना और बिना राशन के काम नहीं कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों क्वांटम कम्युनिकेशन वाले सबमरीन हर समय ग्राउंड कम्युनिकेशन सिस्टम के साथ जुड़ा रह सकेगा और कम्युनिकेशन के कारण सबमरीनों के लोकेशन को भी डिटेक्ट करना संभव नहीं हो पाएगा। दोस्तों क्वांटम कम्युनिकेशन को जहाँ पे इंडियन नेवी के सबमरीनों में इस्तेमाल करना एक बहुत ही बड़ा खबर है और ये भारत को जहाँ पे मज़बूत करेगा तो वहीं पे दूसरी तरफ़ एक ऐसा खबर भी आ रहा है जो आप लोगों को सुन के थोड़ा खराब लग सकता है। बेसिकली दोस्तों ये जो खबर है ये भारत के डिफेंस इक्विपमेंटों के मैन्युफैक्चरिंग के कॉस्ट और लॉस को लेके है। बेसिकली बताया जा रहा है कि डिफेंस पीएसयू मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के तरफ़ से प्रोडक्शन के कॉस्ट को कम करना संभव नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण एक तरीके से कहे तो जो भारत के द्वारा असॉल्ट राइफलों को बेचा जा रहा है, उसे लॉस में ही बेचा जा रहा है। तो दोस्तों द हिंदू के एक रिपोर्ट में सीएजी के हवाला देते हुए बताया गया है कि सीएजी के द्वारा तीन ऐसे डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग को फ्लैग किया गया है, जो कि भारत के द्वारा बनाया हुआ असॉल्ट राइफलों को बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ और आईटीबीपी को अपने उत्पादन लागत लागत से अधिक में बेच रही है, जिसके कारण साल 2015 से पाँच साल के अंदर उन्हें करीबन 366 करोड़ रुपए के नुकसान झेलना पड़ा। दोस्तों, ये जो तीन डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, ये असल में ordnance factory Trichy, small arm rifle Kanpur और राइफल फैक्ट्री ईशापुर है। इन तीन डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के तरफ़ से करीबन 12 डिफरेंट कैटेगरी के गन असॉल्ट राइफलों को अब तक सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस को बेचा जा चुका है। और दोस्तों, इन्हें लॉस इसीलिए झेलना पड़ रहा है क्योंकि इनके तरफ़ से प्रोडक्शन कॉस्ट को कम करना संभव नहीं हो पा रहा है। बेसिकली दोस्तों, बताया जा रहा है कि प्रोडक्शन कॉस्ट अधिक होने के पीछे कारण है इन असॉल्ट राइफलों में इस्तेमाल होने वाला रॉ मटेरियल। दोस्तों, यहाँ पे रॉ मटेरियल ही इतना महँगा है कि संपूर्ण असॉल्ट राइफल या फिर इन डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के द्वारा जिन भी हथियारों को बनाया जा रहा है वो महँगा हो रहा है। हालाँकि दोस्तों सीएजी के रिपोर्ट में असल में इन तीन डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के ऊपर एक तरीके से इल्ज़ाम लगाते हुए बताया गया है कि इनके द्वारा स्केल को ऑप्टिमाइज करने में विफलता मिल रहा है और इसी कारण प्रोडक्शन में इस तरीके का फेलियर आ रहा है। और ऐसे फेलियर के कारण ही उन्हें आर्मी की तरफ़ से भी कोई बड़ा ऑर्डर नहीं मिल रहा है, जिस कारण इसके जो प्रोडक्शन है वो और कॉस्टली होते जा रहा है। पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए जो हथियारों का सप्लाई इन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के शाखाओं के द्वारा किया जा रहा था, बताया जा रहा है कि ऐसे फेल अगर होता रहा तो शायद इसमें रोक लगाना पड़े या फिर इसके प्रोडक्शन को बंद करना पड़े। अब दोस्तों, ये एक बहुत ही बड़ा चिंता का विषय है क्योंकि भारत आत्मनिर्भर भारत के संकल्प के तहत स्वदेशी हथियारों के ऊपर महत्व दे रहा है और दोस्तों, ऐसा स्वदेशी हथियार ही अगर इतना महँगा होगा कि जिसके कारण हथियारों को बनाने वाले इंडस्ट्रियों को ही नुकसान झेलना पड़े तो आप समझ सकते होंगे कि ये भारत के लिए आने वाले समय में कितना चिंता का बड़ा कारण बनेगा। दूसरी तरफ़ दोस्तों, आपके जानकारी के लिए यही बता दूँ कि भारत कई तरीके के और भी स्मॉल आर्म्स को निर्माण कर चुका है, जिनमें सब मशीन कार्बाइन से शुरू करके machine pistol even assault rifle से शुरू करके स्नाइपर राइफल तक शामिल है। और भारत में अब AK-203 assault राइफलों का भी मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है और कुछ खबरों में तो ये भी बताया जा रहा है कि कुछ अन्य असॉल्ट राइफलों को भी भारत में मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू किया जा सकता है। अब इस तरीके से अगर रॉ मटेरियलों के कारण ऐसे हथियारों के कॉस्ट बढ़ते जाता है तो दोस्तों ये आने वाले समय में जो नए हथियारों को प्रोड्यूस करने को लेकर सोच विचार रखा जा रहा है, उसमें भी चिंता बढ़ा सकता है। हालाँकि दोस्तों इसी कारण शायद बड़े समय से इंडियन आर्मी के द्वारा किसी भी स्वदेशी हथियारों को खरीदने को लेकर उस तरीके का ऑर्डर नहीं दिया गया है, जिस तरीके का ऑर्डर का एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है। फ़िलहाल दोस्तों ऐसे प्रोडक्शन लाइन को बंद करने से पहले एक बार यह भी जांचना चाहिए कि रॉ मटेरियल इतना महँगा क्यों हो रहा है और इन फेलियर के पीछे क्या कोई ह्यूमन एरर है या फिर किसी मिसमैनेजमेंट के कारण ये फेलियर हो रहा है या फिर पूरा तंत्र ही इस फेलियर के पीछे लिप्त है। हालाँकि दोस्तों अगर फेलियर खाली तंत्र के मिसमैनेजमेंट के कारण हो रहा हो तो इस तरीके के असॉल्ट राइफलों के जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र है वो प्राइवेट कंपनी को कर देना चाहिए और टेंडर के अंतर्गत प्राइवेट कंपनियों को ही इन हथियारों को मैन्युफैक्चर करने को लेकर अनुमति देना चाहिए, जिससे कि हथियार भारत में ही बनेगा और ऐसे फेलियर का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। अब दोस्तों ये असॉल्ट राइफलों को लेके है और पाँच साल में केवल मात्र 366 करोड़ रुपए का ही नुकसान हुआ है तो ये कोई बड़ा नुकसान नहीं लग रहा है, लेकिन अगर ये नुकसान किसी बड़े हथियार जैसे कि फाइटर एयरक्राफ्ट, सबमरीन या फिर जहाजों को लेके होता तो ये कुछ हज़ार करोड़ तक चला जाता, जिससे कि संपूर्ण Atmanirbhar Bharat even make in India जैसे इनिशिएटिव के ऊपर असर पड़ता है। और दोस्तों दूसरी तरफ़ भारत में भी कुछ गुट ऐसे हैं जो आत्मनिर्भर भारत को नीचा दिखाना चाहता है और विदेशी मीडिया तो लगातार आत्मनिर्भर भारत के पीछे पड़ा हुआ है और ऐसे में दोस्तों बड़ा फेलियर झेलने से भारत का बदनामी भी होगा और ऐसे आत्मनिर्भर के संकल्प को बड़ा चोट भी पहुँचाया जा सकेगा।